बात है अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी की। अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी के अंदर राजस्थान की एक डिस्ट्रिक्ट है चूरू, वहाँ पे पड़ा था भयंकर अकाल और उस अकाल का नाम था छपनिया अकाल। उस अकाल से बचने के लिए उस टाइम के जो अमीर सेठ हुआ करते थे, सेठ भगवान दास, उसकी विधवा पत्नी ने एक झोड़े का निर्माण करवाया उस अकाल से बचने के लिए और उस झोड़े का नाम रखा गया सेठानी का झोड़ा। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाते हैं उस अकाल से बचने के लिए जो झोड़ा बनाया गया, सेठानी का झोड़ा। जो आप ये देख रहे हैं ये है सेठानी का झोड़ा जो अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी के अंदर बनाया गया। तो चलिए आपको दिखाते हैं सेठानी का झोड़ा। इस झोड़े का निर्माण इस तरीके से करवाया गया है कि इसके आसपास आप नज़र मारेंगे, देखो इसके आसपास आप जितना भी नज़र मारेंगे आपको यहाँ पर ना खुला ग्राउंड नज़र आएगा। इसके चारों तरफ छोटे-छोटे टिब्बे बने हुए हैं और खुला ग्राउंड है। जब बारिश होती है तो बारिश का सारा का सारा पानी इस झोड़े के अंदर एकत्रित हो जाता है और फिर यूज कर लेते हैं इसको पीने के लिए। आज के टाइम पे जो ये झोड़ा है पशु पक्षियों के लिए आकर्षित का केंद्र बना हुआ है। यहाँ पे नील गायें और बहुत सारे पशु पक्षी यहाँ पे पी-, पानी पीने के लिए आते हैं। काफ़ी खूबसूरत सेठानी का ये जोड़ा है। अगर आप चूरू डिस्ट्रिक्ट आएँ तो इस सेठानी के झोड़े को देखना बिल्कुल भी ना भूलें। जब आप इसको आएंगे देखने के लिए तो यकीन मानिए ये इतना खूबसूरत है, चारों तरफ खुला मैदान है, आप देख सकते हो टिब्बे हैं और उन टिब्बों के बिल्कुल बीचों बीच ये बना हुआ है सेठानी का झोड़ा। और अब फिलहाल जो ये सेठानी का जोड़ा है संरक्षित स्मारक है। कुछ इन्फॉर्मेशन इसकी दे रखी है, आप देख सकते हो कि अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी के अंदर यहाँ पे लिखा है कि भीषण अकाल पड़ा था, उस अकाल से बचने के लिए सेठानी ने इस जोड़े का निर्माण करवा दिया। तो चलिए आपको दिखाते हैं सेठानी का झोड़ा। देखो ये है इस झोड़े के अंदर जाने का रास्ता। ये पक्के रास्ते बने हुए हैं, ऐसे से पक्के रास्ते दो चार पाँच छः नहीं पांच रास्ते बने हुए हैं ऐसे ऐसे पक्के। अगर कोई आदमी लोग आते हैं तो इन पक्के रास्ते से आएंगे। अगर कोई भी पशु पक्षी आता है उसके लिए कच्चा रास्ता बना रखा है।
तो ये है झोड़ा, आप देख सकते हो झोड़े के अंदर आपको खास बात बताऊंगा मैं। देखो ये जो अब आपको मैंने मैदान दिखाया था, सारा का सारा खुला मैदान, वहाँ से जब रेन वाटर आता है तो इन रस्तों से आता है, देखो इन रस्तों से, और सारा का सारा जो पानी है इस झोड़े के अंदर इकट्ठा हो जाता है और बाद में फिर यही पानी को पीने के लिए यूज किया जाता है। फ़िलहाल की जो पोजीशन है, फ़िलहाल की पोजीशन सिर्फ इतनी है कि ये झोड़ा सिर्फ पशु और पक्षियों के लिए पानी पीने के लिए है। इस जोड़े के अंदर आप देखोगे जो ये ऐसे ऐसे स्तंभ बनाए गए हैं, ऐसे ऐसे चौदह स्तंभ बनाए गए हैं और इन स्तंभों से इसकी खूबसूरती और निखर जाती है। देखो जो ये स्तंभ बनाए गए हैं, ऐसे ऐसे यहाँ पे चौदह स्तंभ हैं और जो ये सारा का सारा जो जोड़ा है, यहाँ के जो स्थानीय पत्थर हैं उनसे मिलके और जो चूने के अंदर उनसे मिलके बनाया गया है। टोटल इस जोड़े की 300 फुट ये लंबाई है और 300 फुट ये चौड़ाई है और 40 फुट ये जोड़ा है टोटल गहरा, काफ़ी गहरा है ये, 40 फुट गहरा है ये जोड़ा। और शाम को टाइम और शाम को टाइम पे यहाँ पे पशु पक्षी पानी पीने के लिए आ जाते हैं, नील गायें पानी पीने के लिए आ जाते हैं, खरगोश पानी पीने के लिए आ जाते हैं। जो भी यहाँ के स्थानीय जीव जंतु हैं वो यहाँ पे पानी पीने के लिए आ जाते हैं। एक ऐसी जगह है, शांति की जगह है। यकीन मानिए अगर आप राजस्थान आएँ तो ऐसी ऐसी जगह देखना बिल्कुल ना भूलें। ये ये जो ये जगह है ये चूरू से तीन से चार किलोमीटर डिस्टेंस के ऊपर पड़ती है, चूरू डिस्ट्रिक्ट में ही पड़ती है। चूरू से तीन से चार किलोमीटर चलने के बाद ये सेठानी का जोड़ा पड़ता है। देखो मैंने आपको बताया ऐसे ऐसे जो रास्ते बना रखे, काफ़ी रास्ते बना रखे हैं, ऐसे टोटल बना रखे हैं रास्ते एक दो तीन चार पाँच, टोटल पाँच रास्ते यहाँ पे बने हुए हैं आदमियों के आने के, या फिर पशु पक्षी भी अभी फ़िलहाल इन्हीं रास्तों से आ जाते हैं। तो बाहर से व्यू दिखाते हैं आपको इसी जोड़े का। देखो मैंने आपको पहले भी बताया था, ऐसे ऐसे यहाँ पे चौदह स्तंभ बनाए गए हैं। जब आप इनके नीचे आएंगे, जब भी ज़्यादा धूप होगी तो लोग यहाँ पे खड़े होके इसको देख सकते हैं, यहाँ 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 पे खड़े होके विश्राम कर सकते हैं। तो छाया का भी यहाँ पे विशेष प्रबंध है। देखो ऐसे ऐसे गुंबद बना रखे हैं ताकि कोई लोग अगर आएँ तो यहाँ पे आराम से खड़े होके छाया में खड़े हो जाएं अगर ज़्यादा धूप है तो। यहाँ से आपको दिखाते हैं इसका व्यू। देखो काफ़ी खूबसूरत व्यू है यहाँ से भी।
और आपको दिखा देते, देखो चारों तरफ टिल्ले टिल्ले आपको नजर आएंगे और वहाँ से भी व्यू आपको दिखाएंगे कि वहाँ से इस जोहड़े का व्यू कैसा दिखता है। तो चलिए अब आपको दिखाते हैं उस पोजीशन से यहाँ का व्यू। और इस साइड से इस जोहड़े का व्यू कुछ ऐसा दिखता है। अभी फ़िलहाल हम टिब्बे के ऊपर खड़े हुए हैं, यहाँ पे काफ़ी झाड़ियाँ हैं और यहाँ से देखने से भी काफ़ी मज़ा आता है इस जोहड़े को। और मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था, एक रास्ता यहाँ पे कच्चा रास्ता बना रखा है, जो भी पशु पक्षी है इस कच्चे रास्ते से अगर उनको पानी पीना है तो इस रास्ते से चले जाते हैं और पानी पी लेते हैं। देखो तो आसपास भी काफ़ी अच्छा, और हाँ इसके आसपास कैक्टस के पेड़ भी लगे हुए हैं, आपको दिखाते हैं। काफ़ी झाड़ियाँ हैं यहाँ पे देखो। और यार किसी चीज़ को देखने के लिए ना अच्छा टाइम लेके आए, ये नहीं कि भागम भाग में आपको देखना है। हमने इसको बिल्कुल आराम से देखा है। देखो ये टिब्बा है, ये रेत है और ये कैक्टस के पेड़ लगे हुए हैं। देखो यही प्रकृति है, यही वनस्पति है राजस्थान की। और जब तक आप इन वनस्पतियों को, इन प्रकृति को करीबी से नहीं देखेंगे तो आप राजस्थान को अधूरा पाएंगे। आपकी इन्फॉर्मेशन और आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूं, यहाँ पे जो अकाल पड़ा था उसका मेन कारण क्या है, पूरे भारत के अंदर चूरू ही एक ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे गर्मियों के अंदर जो टेम्परेचर है 50 डिग्री सेल्सियस हो जाता है और सर्दियों के अंदर जो टेम्परेचर है यहाँ पे माइनस के अंदर चला जाता है। तो यही इस चूरू की खास बात है।